Hello friends, welcome back to the channel. दोस्तों, cyber security एक ऐसा डोमेन है जो किसी भी सीज़न में, चाहे दुनिया में कहीं पे भी रिसेशन चल रहा हो, cyber security की डिमांड हमेशा बढ़ती रही है। चाहे वो पेंडेमिक रहा हो, चाहे वो वॉर चल रहा हो बिटवीन यूक्रेन और रशिया का, हर समय cyber security के जो कैंडिडेट्स होते हैं उनकी डिमांड बढ़ी रहती है। इनफैक्ट वॉर में भी, वॉर शुरू होने से पहले जो सबसे पहले अटैक हुए थे वो cyber security के ही अटैक हुए थे। इसलिए अगर आपके पास cyber security की नॉलेज है तो आपका डिमांड मार्केट में हमेशा बना रहेगा और ये एक ऐसा कैरियर है जिसमें कभी भी एक डिक्लिनेशन नहीं आ सकता, ये हमेशा ग्रो करता है। और इस कैरियर में सस्टेन करने के लिए आपके पास अगर कुछ cyber security के सर्टिफिकेट्स हैं तो वो डेफिनेटली आपके कैरियर को बूस्ट करेंगे, आपके कैरियर पाथ को ग्रो करने में ज़रूर मदद करेंगे। और इसी में एक सर्टिफिकेट है C I S S P, certified information system security professional. ये I S C two organisation देती है और इसमें लगभग आठ डोमेन होते हैं, आठ मेजर डोमेन होते हैं जो लगभग सारे टॉपिक कवर करते हैं जो आपको पता होना चाहिए अगर आप इस डोमेन में काम कर रहे हैं तो। और इसके बाद ये सर्टिफिकेट मिलने के बाद आपके पास जो नॉलेज आती है वो इस लेवल की होती है कि आप किसी ऑर्गेनाइजेशन के सीनियर मैनेजमेंट के साथ बैठ करके, सीसो और सी लेवल के बंदों के साथ बैठ करके आप cyber security का पोस्चर कैसा होना चाहिए, आप उस, उस डिस्कशन में पार्टिसिपेट करते हैं, आप सीनियर मैनेजमेंट को एडवाइस करते हैं, उनको सजेस्ट करते हैं, उनको टेक्नोलॉजी टूल के बारे में बता सकते हैं। और यहाँ तक कि, कि आप cyber security के जो ऑर्गेनाइजेशन का गोल्स और ऑब्जेक्टिव है उसको मीट करने में भी आप एक अहम रोल प्ले कर सकते हैं। इसलिए ये CISSP का जो सर्टिफिकेट है इसको गोल्डन सर्टिफिकेट कहा जाता है। और आज के इस वीडियो में CISSP का जो Domain 1 है मैं वहाँ से शुरू करने जा रहा हूँ। ये बिल्कुल पहला वीडियो मैं CISSP बनाने जा रहा हूँ और इसके आने वाले कई सारे वीडियो में मैं सारे आठ के आठों डोमेन कवर करूँगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं Domain 1 की। Domain 1 है हमारा security and risk management. दोस्तों, security and risk management ये जो डोमेन है इसमें समझाने के लिए बेसिकली इसमें चार चैप्टर में इसको तोड़ा गया है, ठीक है। चार चैप्टर में, ये चार सेक्शंस में इसको ब्रेक किया गया है और एक एक करके चारों चैप्टर समझते हैं। पहला जो चैप्टर है वो है governance through principle and policy, principle and policy. देखिए, कोई भी आप प्रोजेक्ट लेते हैं, उस प्रोजेक्ट में सबसे पहले आपको governance स्टैब्लिश करना पड़ता है। आप सीनियर मैनेजमेंट को इन्वॉल्व करते हैं और उसके बेसिस पे आप, अ, स्कोप ऑफ वर्क डिफाइन करते हैं, क्या काम करना है, किस टीम को हायर करना है, कौन-कौन से डेवलपर आएंगे, कौन-कौन से टेस्टर्स आएंगे, टाइमलाइन क्या होगी, बजट क्या होगा, रिसोर्सेज कहाँ से, कहाँ से आएंगे, ये सब डिसाइड करता है। और ये डिसीजन कहाँ पे आता है? governance में। इसीलिए, अ, Domain 1 में जो पहला चैप्टर है वो governance का है। और आप governance कैसे करेंगे? By following certain principles, certain policies, ठीक है। तो जो प्रिंसिपल्स एंड पॉलिसीज हैं इसमें हम लोग बेसिकली पढ़ेंगे स्टैंडर्ड, प्रोसेस, पॉलिसी, गाइडलाइन। इसमें हम लोग, अ, सप्लाई चेन के बारे में पढ़ेंगे और भी काफ़ी कुछ इसमें हम लोग governance के बारे में भी पढ़ेंगे और काफ़ी, काफ़ी सारी डिटेल में हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर आ जाता है इसमें chapter sorry personal and risk management.
Principle
इसमें Risk Management हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। Risk Management में मतलब हम लोग रिस्क को आइडेंटिफाई कैसे करते हैं, रिस्क को इवेल्युएट करेंगे, रिस्क को असेसमेंट करेंगे और रिस्क को ट्रीट या मिटिगेट कैसे करेंगे, वो सब डिटेल हम लोग खूब डिटेल में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। Risk Management का मेथडोलॉजीज कौन-कौन सी होती हैं वो सब हम लोग Risk Management पढ़ेंगे। और जो दूसरा पहला वाला पार्ट है पर्सनल, इसमें किसी पर्सन की, अ, रिस्क के बारे में हम लोग नहीं पढ़ेंगे, किसी पर्सन के कारण या उस पर्सन पर कौन-कौन से थ्रेट पॉसिबल हो सकते हैं और उन थ्रेट को कैसे डील करना है, वो सब हम लोग, अ, पर्सनल security में पढ़ेंगे, ठीक है। थर्ड चैप्टर आ जाता है business continuity plan, PCP. BCP में हम लोग पढ़ेंगे अगर कोई एडवर्सरी आ जाती है, ठीक है, मान लीजिए बाढ़ आ गया, मान लीजिए, अ, अ, कोई आंधी तूफान आ जाता है, अर्थक्वेक आ जाता है, उस केस में भी आपका बिजनेस कैसे सस्टेन करेगा, कैसे आपका बिजनेस कॉन्टिन्यूअस प्रोग्रेस करेगा, वो डिसीजन क्या-क्या हम लोग को लेने चाहिए किसी एडवर्सरी के केस में, वो हम लोग डिजास्टर केस में क्या-क्या काम करेंगे वो डिसाइड करेगा हमारा बीसीपी, बिजनेस कंटिन्यूटी प्लान। इसमें हम लोग आरटीओ पढ़ेंगे, आरपी रिकवरी टाइम ऑब्जेक्टिव क्या होता है, रिकवरी पॉइंट ऑब्जेक्टिव क्या होता है, बिजनेस इम्पैक्ट एनालिसिस क्या होता है, और ये सारे हम लोग ऐसे कई सारे टॉपिक्स हैं जो हम लोग इसमें कवर करने जा रहे हैं, ठीक है। अब इसके बाद जो चौथा, अ, चैप्टर है उसमें हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, ये देखिए इस च-, चौथा चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे लॉज, रेगुलेशन and compliance. ठीक है, हम लोग जो भी काम करेंगे चैप्टर वन टू थ्री में, ये किसी न किसी लॉ से, अ, एसोसिएटेड रहेगा। उसमें हम लोग रेगुलेशंस भी फॉलो करने हैं, कुछ compliance भी फॉलो करने हैं। फॉर एग्जांपल हम लोग डेटा प्राइवेसी की बात कर रहे हैं तो अभी इंडिया में डी पी डी पी आ गया है। हमारे सारे compliance हैं जो हम लोग को इस चैप्टर में समझने पड़ेंगे।
ऐसे बहुत सारे यूएस में
ठीक है, तो चौथा चैप्टर है वो हमारा रेगुलेशंस, लॉज एंड compliance के बारे में बता रहे हैं। ठीक है, तो चलिए चारों चैप्टर एक एक करके समझते हैं। पहला चैप्टर हम लोग शुरू करने जा रहे हैं, बहुत डिटेल में नहीं जाएंगे आज, छोटा ही वीडियो बनाएंगे क्योंकि मैं नहीं चाहता पहले दिन ही आप सब लोग ओवरवेल्म्ड हो जाएं और फिर बाद में इंटरेस्ट कहीं से लूज़ हो जाए। सो, <clears throat> जो चैप्टर वन है governance through risk management, इसमें देखिए सबसे जैसे अपने, अ, हिंदू धर्म में अपने पास, अ, भगवान है जो सारा काम करते हैं, चाहे वो कंस्ट्रक्शन हो, डिस्ट्रक्शन हो या मेंटेनेंस ऑफ ये सृष्टि हो।
हमारे तीन हमारे
ठीक है, वो हैं ब्रह्मा विष्णु महेश। वैसे ही cyber security की दुनिया में भी हमारे तीन ऐसे टर्म हैं जो हम लोग कुछ भी काम करते हैं, हम लोग कोई भी काम करें, चाहे वो <clears throat> data को प्रोटेक्ट करना हो, चाहे हम लोग को एक्सेस देना हो, चाहे एक्सेस रिवोक करना हो, आप एक नाम लीजिए, वो उस नाम में कोई भी हम लोग काम करेंगे cyber security की, वो इन तीन टर्म के आसपास ही घूमता है। और हमारा वो तीन टर्म है C I A. C means confidentiality, I means integrity and A means availability. Cyber security दुनिया में हम लोग कुछ भी करेंगे उसमें एक ही रोल रहेगा कि सी आई ए को प्रोटेक्ट करना है, बस। अगर सी आई ए को प्रोटेक्ट कर लिया, आपका cyber security का डोमेन आपने अच्छे से समझ लिया है। और आपको बता दें, ये जो डोमेन वन है इसमें लगभग फिफ्टीन परसेंट क्वेश्चंस आते हैं, जो अभी रिवाइज जो सिलेबस होने वाला है उसमें ये सिक्सटीन परसेंट होने वाला है। तो आप समझ लीजिए ये foundation लेवल का सर्टिफिकेट है और कितना ज़्यादा important है। ठीक है, पंद्रह से सोलह परसेंट इसमें क्वेश्चंस आने के चांसेस रहते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं सी क्या होता है। ठीक है, <clears throat> सी जैसे मैंने बताया, C is confidentiality.
मान लीजिए आपके पास एक इंफॉर्मेशन है, एक मैसेज है, और ये मैसेज आपने एक ग्रुप में शेयर किया है, ठीक है। मान लीजिए इस ग्रुप में कई सारे लोग हैं जिनके साथ आपने ये इंफॉर्मेशन शेयर की, इनके पास ये इंफॉर्मेशन को रीड करने का एक्सेस है, ठीक है। मतलब ऐसी इंफॉर्मेशन जो आपने जिन लोगों के साथ इंटेंडेड यूजर्स के साथ शेयर करी है, उस if in case only those are able to access, that means you are maintaining the confidentiality of that particular information. अगर कोई और रिसोर्स है, कोई और <clears throat> आ, कोई और रिसोर्स है जो इस, इस, आ, इंफॉर्मेशन को एक्सेस कर लेता है, जिसके साथ आपने, आ, एक्सेस, जिसको आपने एक्सेस नहीं भी दिया है, लेकिन वो तब भी इसको मान लीजिए रीड कर ले रहा है या व्यू कर ले रहा है, तो ये हमारा ब्रीच होता है कॉन्फिडेंशियलिटी का। ये हमारा कॉन्फिडेंशियलिटी का जो लॉ है उसको ब्रीच कर रहा है, और यहाँ पे हमारा कॉन्फिडेंशियलिटी नहीं मानी जाएगी। अब ये जो ग्रुप है ये भले ही पचास हज़ार लोगों का हो, लेकिन हमें ये देखना है कि पचास हज़ार लोग ही इसको एक्सेस कर सकते हैं, उसमें से पचास हज़ार एक वाला जो व्यक्ति है वो एक्सेस नहीं कर सकता है, ठीक है। अगर हम लोग ऐसा कर ले रहे हैं तो हमारी कॉन्फिडेंशियलिटी ब्रीच नहीं हो रही है। ऑलराइट, अब कॉन्फिडेंशियलिटी किसी इंफॉर्मेशन या डेटा की हमें मेंटेन करनी होती है उसके सारे स्टेट में। मतलब <clears throat> कोई भी, जैसे ये इंफॉर्मेशन या डेटा है, इसके तीन स्टेट होते हैं। जैसे मटेरियल के तीन स्टेट होते हैं ना, सॉलिड, लिक्विड, गैस, वैसे ही एक इसमें होता है data at rest, data at move, इसको हम लोग ट्रांजिट भी कहते हैं, और एक होता है डेटा इन प्रोसेस। ये तीन स्टेट होते हैं जिसमें हम लोग को जो इंफॉर्मेशन होती है उसको प्रोटेक्ट करना होता है, उसको कॉन्फिडेंशियलिटी उसकी मेंटेन रखनी होती है। अब डेटा एट रेस्ट क्या होता है? डेटा एट रेस्ट मतलब, जैसे मान लीजिए आपके पास डेटा हार्ड डिस्क ड्राइव में है, आपके पास स्टैटिक ड्राइव में है, आपके पास यूएसबी में है, सीडी में है, डीवीडी में है, शेयर ड्राइव में है, ठीक है। ये सब आपका डेटा वो है जो कहीं पे स्टोर है, मूव नहीं कर रहा, वो वहाँ पे बस स्टोर रखा हुआ है, वो हमारा होता है डेटा एट रेस्ट। अब आ जाता है हमारा डेटा मूव और ट्रांजिट। डेटा मूव कहाँ से करता है? जैसे आपने कोई ईमेल भेजा, ठीक है, आपने वेब पे जा रहे हैं, ठीक है, वेब ब्राउजर्स के थ्रू डेटा मूव कर रहा है, या आप कोई फाइल ट्रांसफ़र कर रहे हैं, या आप किसी एपीआई के थ्रू डेटा को कॉल कर रहे हैं, या हम लोग डेटा सेंड कर रहे हैं, तो ये स्टेट हो जाती है हमारी डेटा एट मूव या डेटा एट ट्रांजिट की। अब प्रोसेस में क्या होता है, प्रोसेस को समझाने के लिए मैं एक एग्जांपल लेता हूँ। मान लीजिए आपके पास तीन एप्लीकेशन है, एक है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल और एक माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट, ठीक है। अब आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में आपने कुछ लिखा, आप उसको सेव कर रहे हैं, उसकी परमिशन आप सेट कर रहे हैं, who can view, who can read और who can make any changes, उससे आपने परमिशन वगैरह सब सेट कर दी। यहाँ पे जो डेटा आप सेव कर रहे हैं या डेटा आप जो लिख रहे हैं, वर्ड हो चाहे एक्सेल हो चाहे पावर पॉइंट हो, यहाँ पे ये डेटा प्रोसेस हो रहा है, राइट। तो जहाँ कहीं पे भी डेटा प्रोसेस हो रहा है, आपको कैसे पता प्रोसेस हो रहा है? आप अगर अगर आप विंडोज़ मशीन यूज़ करते हैं तो आप अगर टास्क मैनेजर में जाएंगे तो इसका एक P1 एक प्रोसेस बनेगा, P2 इसका बनेगा, इसका P3 बनेगा, यहाँ तक कि इसका CPU भी यूटिलाइजेशन भी अलग-अलग होगा, CPU 2, इसका CPU 3, इनफैक्ट इसका जो मेमोरी भी रहेगा वो भी तीनों का अलग-अलग एलोकेट होगा, मेमोरी 1, मेमोरी 2, मेमोरी 3। मतलब यहाँ पे ये जो डेटा है इसको सेपरेटली प्रोसेस किया जा रहा है तीनों एप्लीकेशन के लिए। ये हमारा एग्जाम्पल है डेटा इन प्रोसेस। अब हमने कहा था कि जो भी डेटा या इंफॉर्मेशन होता है वो हमें प्रोटेक्ट करना होता है उसकी सारी स्टेट में। अभी तो मैंने आपको स्टेट बताई और उसमें क्या-क्या एग्जाम्पल थे वो बताया। अब प्रोटेक्ट कैसे करेंगे, देखिए डेटा एट रेस्ट या डेटा एट मूव, इसको प्रोटेक्ट करने के लिए अगर एग्जाम में आता है कि how do we protect data at rest और डेटा एट मूव और इन ट्रांजिट, तो बेस्ट आंसर है we should encrypt the data. ठीक है, हम लोग डेटा इंक्रिप्शन करते हैं। इंक्रिप्शन मतलब क्या होता है, देखिए ये सब हम लोग चैप्टर 3 में हम बहुत डिटेल, जब डोमेन 3 पढ़ने जा रहे हैं उसमें बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। अभी मैं आपको हाई लेवल समझा रहा हूँ क्योंकि आज पहला ही सेशन है। जैसे मान लीजिए मैंने एक मैसेज भेजा हेलो, ठीक है, आप इसको रीड कर पा रहे हैं, आप इसको अंडरस्टैंड कर पा रहे हैं कि ये हेलो मीन्स क्या हो रहा है। लेकिन अगर मैं आपको हेलो की जगह भेजता हूँ exclamation mark hash P two three W Q Z, आप इसको रीड तो कर पा रहे हैं लेकिन क्या आप अंडरस्टैंड कर पा रहे हैं? नहीं। क्यों? क्योंकि मैंने कोई एक एल्गोरिथम लगाई और उस एल्गोरिथम से मैंने इस डेटा को चेंज कर दिया। अब इसको डिक्रिप्ट करना पड़ेगा समझने के लिए कि ये इसका ओरिजिनल मैसेज क्या था।
हम लोग इंक्रिप्शन में अगर डेटा एट रेस्ट होता है तो वहाँ पे एल्गोरिथम लगाते हैं A E S, advance encryption standard, ठीक है। और डेटा जब मूव करता है तो हम लोग लगाते हैं transport layer security one dot two या वन डॉट थ्री। ये क्या होता है A E S, T L S, ये सब आपको खूब डिटेल में पढ़ाया जाएगा। अभी केवल मैं आपको कंसेप्ट थोड़ा धीमे धीमे डेवलप कर रहा हूँ, ठीक है, जंप नहीं करूँगा। अभी मैं टी एल एस बताऊंगा तो आप मेन टॉपिक से भटक जाएंगे। डेटा जब मूव कर रहा होता है तो टी एल एस करते हैं और डेटा एट रेस्ट में A E S two fifty six, हम लोग इसमें एल्गोरिथम लगाते हैं। टू फिफ्टी सिक्स क्यों होता है, टू फिफ्टी सेवन क्यों नहीं होता, टू फिफ्टी फाइव क्यों नहीं होता, ए ई एस है क्या, ये सब बहुत डिटेल में समझेंगे, डोंट वरी अबाउट। अभी केवल आप सुनिए कि टेक्नोलॉजी हम लोग कौन-कौन सी यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। So data at rest, data at move हो गया हमारा इंक्रिप्शन, जिसमें हमारे ये दो मेथड हम लोग यूज़ करेंगे। अब आता है प्रोसेस। अभी तक कोई भी डेटा हम लोग प्रोसेस कर रहे होते हैं तो उसमें डेटा हमारा इंक्रिप्शन नहीं हो सकता है, हमें उसको प्लेन टेक्स्ट में ही कन्वर्ट करना पड़ता है अगर हम लोग कोई भी डेटा अगर हम लोग प्रोसेस कर रहे थे। अभी तक वो टेक्नोलॉजी नहीं आई है कि हम लोग किसी डेटा को प्रोसेस करते समय भी हम लोग उसको इंक्रिप्शन कर पाएँ, ठीक है। तो हम लोग प्रोसेस करते समय कैसे करेंगे, उसका एक सोल्यूशन है, उसके इनफैक्ट दो सोल्यूशन है। पहला सोल्यूशन है कि हम लोग एक, एक स्ट्रिंजेंट एक्सेस कंट्रोल लगाएंगे, ठीक है। एक स्ट्रिंजेंट एक्सेस कंट्रोल लगाते हैं और उस कंट्रोल से हम लोग क्या करते हैं, जिसको ये डेटा व्यू करना है वही इस डेटा को व्यू कर पाएगा। जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है, मैं, मैंने इस पर पासवर्ड लगा दिया, अब जिसके पास पासवर्ड पता होगा, जिसको हमने पासवर्ड शेयर किया है और जिसको, जिसके पास पासवर्ड पता है वो ही इस एक्सेल को ओपन कर सकता है। हमने एक्सेस कंट्रोल लगा दिया, जिसके पास एक्सेस कंट्रोल के हिसाब से व्यू एक्सेस है वो इसको व्यू कर पाएगा, जिसको एग्जीक्यूट जो इसको जो मॉडिफिकेशन करना है वो मॉडिफाई कर पाएगा, जिसको डिलीट करने का राइट है वो डिलीट कर पाएगा, चाहे वो एक्सेल हो, पावर पॉइंट हो या वर्ड हो। एक तो हो गया एक्सेस कंट्रोल। दूसरा क्या है, दूसरा आपने देखा है जो मैं, जैसे मैंने यहाँ बताया कि तीनों ही एप्लीकेशन के लिए एक सेपरेट प्रोसेस रन हो रहा है, सेपरेट सीपीयू एलोकेशन हो रहा है और सेपरेट मेमोरी एलोकेशन हो रहा है। इसका मतलब क्या हो रहा है, इसका मतलब हो रहा है कि हम लोग ने तीनों प्रो-, तीनों एप्लीकेशंस को आइसोलेट किया है। That means, uh, another way to protect the confidentiality of any, uh, data is isolation. तो पहला तरीका है एक्सेस कंट्रोल, दूसरा तरीका है आइसोलेशन, ठीक है। आइसोलेशन मतलब आपने जो वर्ड में सेव किया जो राइट्स आपने वर्ड में दिए उसका कोई भी इम्पैक्ट एक्सेल या पावर पॉइंट पे नहीं होगा, and vice versa. Power point में आपने जो भी डायग्राम बनाया, जो भी डिजाइनिंग करी, वो आपने वहीं पे सेव किया। अगर आपने ऐसे नहीं वर्ड सेव करें तो पावर पॉइंट सेव हो रहा है, पावर पॉइंट सेव करें एक्सेल हो रहा है, तीनों आइसोलेटेड एप्लीकेशंस रन कर रही हैं और इसकी वजह से हम लोग डेटा को कॉन्फिडेंशियलिटी हम लोग प्रोटेक्ट कर पाते हैं, कोई भी किसी में इंटरफेयर नहीं कर रहा है। ऑलराइट, तो ये थे कुछ important पॉइंट। अब आते हैं एग्जाम्पल समझते हैं कॉन्फिडेंशियलिटी के एग्जाम्पल क्या क्या हैं। ठीक है, सबसे पहला एग्जाम्पल आ जाता है P I I. P I I क्या होता है? Personal identifiable information, मतलब ऐसी इंफॉर्मेशन जिससे आप किसी पर्सन की आप आइडेंटिटी डिस्क्लोज कर सकते हैं, उसकी आइडेंटिटी के बारे में पता कर सकते हैं।
Identifiable identify
पर्सनल आइडेंटिफाइबल इंफॉर्मेशन, इसको पी आई आई बोलते हैं। <coughs> इसमें क्या क्या हो सकता है? इसमें आपका फर्स्ट नेम आ सकता है, इसमें लास्ट नेम आ सकता है, इसमें आपका आधार नंबर आ सकता है, आपका पैन नंबर आ सकता है, आपका सोशल सिक्योरिटी नंबर आ जाता है, आपका अकाउंट नंबर आ जाता है, आपका एड्रेस आ जाता है। इनफैक्ट कई बार तो जेंडर्स को भी हम लोग पी आई आई डेटा मान लेते हैं। और ऐसी कोई भी इंफॉर्मेशन जिससे आपके बारे में कोई भी डिटेल पता चल पाए वो हमारा पी आई आई में आता है और उसको हमें मेंटेन करना है, उसकी कॉन्फिडेंशियलिटी को हमें मेंटेन करना चाहिए, वो बना के रखनी चाहिए as a part of C I A triad. दूसरा होता है P H I, protected health insurance. ऐसी कोई भी इंफॉर्मेशन जिससे आपकी हेल्थ के बारे में इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज हो सकती है, जैसे कोई डिजीज़ है, कोई ट्रीटमेंट चल रहा है, कौन सा डॉक्टर ट्रीट कर रहा है, कौन सा हॉस्पिटल ट्रीट कर रहा है, कितना बिल आ रहा है, कितना इंश्योरेंस है, ये सब इंफॉर्मेशन हमारी पी एच आई में आती, आती है। बहुत से लॉज भी होते हैं जो इस, इसको प्रोटेक्ट करते हैं। एक इसमें लॉ हिप्पा।
H I P double A
और क्या एग्जाम्पल हो सकता है? देखिए, हम लोग डेटा को जब मूव कर रहे होते हैं तो इसमें F T P file transfer protocol का हम लोग यूज़ करते हैं कई बार। ये कभी भी नहीं करनी चाहिए। या तो एफ टी पी एस यूज़ करिए या S F T P use करिए। ये हमारा S S H secure shelled रहता है और ये हमारा टी एल एस रहता है। जब भी डेटा ट्रांसफ़र करते हैं सिक्योर्ड वे में हमें डेटा को ट्रांसफ़र करना चाहिए। ठीक है, टी एल एस जो मैंने अभी बताया था, डेटा एट मूव जब भी करते हैं तो हमारा ट्रांसपोर्ट लेयर सिक्योरिटी के थ्रू जाता है। अब ये होता क्या है, थोड़ा सा डिटेल में और समझते हैं। देखिए, कोई भी वेब ब्राउज़र है वो वेब सर्वर से कनेक्ट करता है टू एक्सेस पर्टिकुलर वेबसाइट, और ये एक प्रोटोकॉल फॉलो करता है। प्रोटोकॉल मीन्स एक सेट ऑफ रूल्स, उसको फॉलो करता है। अब वो रूल में क्या होता है, उस रूल जो कम्युनिकेशन होता है वो H T T P कई बार एच के थ्रू हम लोग उस रूल को, उस प्रोटोकॉल को फॉलो करते हैं। Hyper text trans hyper text transfer protocol H को फॉलो करते हैं, ठीक है। एच में जब कभी भी कोई डेटा कम्युनिकेशन हो रहा होता है तो वो अनसिक्योर्ड होता है, उसमें प्लेन टेक्स्ट में डेटा ट्रांसफ़र होता है, और इसीलिए हम लोग एच टी टी पी एस को टी एल एस के साथ कंबाइंड करके इसको बनाते हैं एच टी टी पी एस। और एच टी टी पी एस के थ्रू जब कभी भी डेटा ट्रांसफ़र होता है तो वो सिक्योर्ड रहता है, वो इनक्रिप्टेड रहता है। इसलिए हमेशा डेटा एच टी टी पी एस में हम लोग को ट्रांसफ़र करना चाहिए। और एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं, आ, जैसे ये तो हो गया, मान लीजिए लॉग्स की बात करते हैं, ठीक है। अब लॉग्स, कोई भी एप्लीकेशन होती है बहुत सारे लॉग्स जनरेट करती है। नॉर्मली लॉग्स में हम लोग को बहुत सी इंफॉर्मेशन मिल जाती है। तो टिपिकली लॉग्स में हमें करना क्या चाहिए, हमें लॉग्स चाहिए क्यों होते हैं? लॉग्स की वजह से, लॉग्स की बेसिस पे हम लोग audit ट्रेल कर सकते हैं, हम लोग समझ सकते हैं किसी यूज़र ने कौन-कौन से स्टेप्स फॉलो किए थे। हम लोग फोरेंसिक करते हैं, कोई इंसिडेंट होता है तो हम लोग लॉग्स को ट्रैक करके हम लोग पता चलता है कि कहाँ पे जा कर के इंसिडेंट हुआ, क्यों हुआ, कितने बजे हुआ, तो और किसने किया। हम लोग होस्ट नेम, आईपी और इवेंट्स का टाइम, वो सब हम लोग ट्रैक कर सकते हैं। कई बार लॉग्स में ऐसा देखा जाता है कि लोग यूज़र नेम और पासवर्ड भी ट्रैक करते हैं। अगर आप यूज़र नेम या पासवर्ड लॉग्स में ट्रैक कर रहे हैं तो ये ध्यान रखिए कि वो प्लेन टेक्स्ट में नहीं होना चाहिए, स्पेशली पासवर्ड वो हमेशा इनक्रिप्टेड फॉर्मेट में होना चाहिए। और इसीलिए logs is also very important as a part of maintaining the confidentiality of C I A triad. इसको भी प्रोटेक्ट करना I am sorry, logs हमेशा इनक्रिप्टेड होने चाहिए, प्लेन टेक्स्ट में नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी दोस्तों जो आज मैंने आपके साथ शेयर करी कॉन्फिडेंशियलिटी के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे इंटीग्रिटी और अवेलेबिलिटी और आगे के टॉपिक देखेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much.